नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से आप अपने घर में गमले में ग्रो कर सकते हैं अदरक के पौधे को बेहद आसान तरीके से। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि मैंने मार्केट से कुछ अदरक परचेज करी है। जब भी आप अदरक परचेज कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि उसके छिलके मैच्योर होने चाहिए और उसमें आपको इस तरीके से आइज दिखनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, इस तरीके की अदरक आपको मार्केट से लेनी है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि आपको अदरक कब ग्रो करना है। तो ठंडक खत्म होने के बाद मार्च महीने के बाद अप्रैल और मई के महीने में आप अदरक को ग्रो कर सकते हैं। 15 जून तक बारिश स्टार्ट होने से पहले तक आपको इसको ग्रो करना है, क्योंकि अगर आपने उसके बाद ट्राई किया तो आपकी मोस्टली अदरक सड़ जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ मैंने अदरक परचेज करी हुई है जो कि बिल्कुल साफ है, जिसमें किसी भी तरीके का कोई फंगस नहीं है, सड़न नहीं है और सब में आई आ चुकी हैं, या हम या हम ये कह सकते हैं कि सब में अंकुरण स्टार्ट हो चुका है। तो इसके दो तरीके हैं, हम डायरेक्टली भी अदरक को ग्रो कर सकते हैं, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर किया है। लेकिन आज हम एक सेकंड मेथड यूज करेंगे जिसमें कि हम पहले इसकी सैपलिंग्स तैयार करेंगे और उसके बाद इसको फाइनल प्लेस पर लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने छोटा सा मिट्टी का पॉट ले रखा है और इसमें ही मैंने चारों तरफ अच्छे से अदरक को फैला दिया है। अब हम बात करते हैं कि इसके लिए जो हम पॉटिंग मिक्स तैयार करेंगे, इस पॉटिंग मिक्स के लिए हमने यहाँ पर तीन चीज़ों को लिया हुआ है, जिसमें मैंने लिया हुआ है कोकोपीट, नारियल का बुरादा, बालू जिसको कि बालू या रेत कहते हैं, और नीम खली। ये तीनों चीज़ें मैंने बराबर मात्रा में ली हैं। One is to one is to one के रेशियो में हमको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें ही हम शुरुआती दौर में अपनी अदरक को ग्रो करेंगे। जब हमारे यहाँ पर सैपलिंग इस पॉटिंग मिक्स में तैयार हो जाएंगे तो हम उसको फाइनल पॉट में ट्रांसप्लांट करेंगे। तो इस तरीके से हमको पॉट में बराबर स्पेस से अपनी अदरक को फैला लेना है और उसके बाद जो हमने पॉटिंग मिक्स बनाया है उससे हम इसको ऊपर तक प्रॉपर अच्छे से कवर करके अच्छे से पानी दे देंगे। दोस्तों थोड़ी सी मिस्टेक होने की वजह से मेरी आगे की क्लिप डिलीट हो गई है, तो ये प्रोसेस मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा, लेकिन बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। बस आपको इस अदरक को इस पॉटिंग मिक्स जो हमने अभी बनाई है उससे इसको पूरा कवर कर देना है और इसमें पानी देकर इसको छांवदार स्थान पर रखना है, जहां पर सुबह और शाम की दो से तीन घंटे की डायरेक्ट सनलाइट आनी चाहिए। और याद रखिए कि बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है, बस इस चीज़ को इंश्योर करना है कि आपके गमले में नमी बनी रहे। तो चलिए मिलते हैं कुछ दिनों के बाद और देखते हैं आगे का अपडेट। तो दोस्तों ये है रिजल्ट 20 दिन के बाद का। अभी आप देख सकते हैं कि जो हमने अदरक लगाई थी उसमें अंकुरण स्टार्ट हो गया है। इस मेथड को ट्राई करने का सबसे अच्छा बेनिफिट यही है कि इसमें हमारी मोस्टली अदरक जर्मिनेट हो जाती है और बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं होती है। तो यहाँ पर अभी अच्छे से अंकुरण स्टार्ट हो गया है, लेकिन अभी इस स्टेज पर हम इसको अपने इन पॉट से नहीं निकालेंगे। अभी हम इनको थोड़ा सा और आगे ग्रो होने देंगे और उसके बाद हम अगले कुछ दिनों के बाद इसको फाइनल प्लेस पर जहां पर भी हमको लगाना है वहां पर हम इनको ट्रांसप्लांट करेंगे।
तो दोस्तों ये है रिजल्ट 35 दिन के बाद का, जो भी हमने अदरक लगाई थी। अभी हमें दो दो तीन तीन पत्तियां आ गई हैं और ये आप देख सकते हैं ये है मेरे गार्डन की खाद, जो कि सूखी पत्तियां और जो भी मेरे पौधे सीजनल होते हैं, ख़राब हो जाते हैं, उनकी मैंने ये खाद तैयार करी है। इसका डेडिकेटेड वीडियो आने वाले टाइम में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो वो वीडियो देखने के लिए अगर आपने अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड कलर वाले सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और मेरे वीडियो को सबसे पहले अपडेट पाने के लिए बेल वाले बटन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने ये 30 लीटर का प्लास्टिक का एक पॉट ले रखा है, प्लास्टिक का एक टब ले रखा है, जिसमें कि मैंने अपने गार्डन की पुरानी मिट्टी ली हुई है और यहाँ पर मैं इस टब में ही अपने इन अदरक के पौधों को लगाऊंगा। तो यहाँ पर मैंने 50% अपने गार्डन की पुरानी मिट्टी ली हुई है, जिसमें कि मैं ऐड करूंगा 50% जो मैंने ये पत्तियों से खाद तैयार करी है, मैं इसको इसी में अच्छे से मिक्स करूंगा। तो सबसे पहले तो हमारे गमले की जो ये पुरानी मिट्टी है इसको हमको फोड़ कर एकदम भुरभुरा कर लेना है, इस तरीके की गांठ नहीं रहनी चाहिए। और अब हम इसमें अपनी ये पत्तियों की खाद को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हमारा ये प्लास्टिक का टब बिल्कुल रेडी है और अब हम इसमें हम अपने अदरक की ये पौध लगाएंगे। याद रखिए कि आप जिस भी टब का या गमले का इस्तेमाल कर रहे हैं उसके बॉटम में प्रॉपर छेद होने चाहिए ताकि आप जो भी पानी दें एक्सेस वाटर तुरंत निकल जाए, गमले में गमले में पानी बिल्कुल भी रुकना नहीं चाहिए। अब इस स्टेज पे हमको बहुत सावधानी बरतनी है, हाथ की हेल्प से धीरे धीरे, क्योंकि हमने कोकोपीट का यूज़ किया है तो आराम से मिट्टी निकल जाएगी। और इससे हमको अदरक की अपनी सैपलिंग्स बहुत ही संभाल कर निकालनी है, अदरवाइज आपकी अदरक अगर आप यहाँ पर किसी टूल का इस्तेमाल करते हैं तो पॉसिबिलिटी ये है कि आपकी अदरक कट सकती है या फिर मोस्टली रूट डैमेज हो सकती है। तो बहुत हल्के हाथों से धीरे धीरे हम इस प्रोसेस को करेंगे, अपने अदरक की सैपलिंग को बाहर निकालेंगे। तो ये देखिए हमने अदरक की पौध निकाल ली है और अब हम इसको अपने इस गमले में लगाएंगे। अब हमको गहरे गड्ढे बनाने हैं जिसमें कि हमारी अदरक पूरी की पूरी मिट्टी के नीचे चली जाए। अदरक बाहर विजिबल नहीं होनी चाहिए। अगर आप ऊपर ही ऊपर रख देते हैं तो आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो आपको एक से डेढ़ इंच गहरे गड्ढे खोदकर उसके अंदर ही आपको ये अदरक के पौध लगानी है। और याद रखिए कि अगर आप गमले में अदरक को ग्रो कर रहे हैं तो स्पेशली जून जुलाई के महीने में जब दिन की धूप बहुत तेज होने लगती है तो उस टाइम पे अवॉइड करिए कि दिन की डायरेक्ट धूप आपके अदरक के पौधों को मिले। तो उस केस में आपको ऐसे प्लेस पर रखना है जहां पर इसको दिन की इनडायरेक्ट सनलाइट या फिर पार्शली शेडेड एरिया में ही आपको इसको रखना है। अगर ग्रीन नेट है तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि हमने सारी पौध लगा दी है अदरक की और अब हम इसमें अच्छे से पानी दे देंगे। आपको हमेशा याद रखना है कि जब भी आप अदरक को ग्रो कर रहे हैं तो आपको ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। रोज अदरक के पौधे को पानी नहीं देना है। हफ्ते में 10 दिन में जब उसकी सॉइल ऊपर की थोड़ी सी ड्राई दिखने लगे तभी आपको पानी देना है। डेली अदरक के पौधे को पानी नहीं देना है। तो यहाँ पर अभी हमने अच्छे से पानी दे दिया है और अब हम इसको रखेंगे पार्शली शेडेड एरिया में।
और जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी तो आपको इस बात को इंश्योर करना है कि मई, जून, जुलाई की दिन की डायरेक्ट धूप आपके इस अदरक के पौधे को नहीं मिलनी चाहिए। तो ऐसे प्लेस पर रखिए जहां पर इनडायरेक्ट सनलाइट आती हो और सुबह और शाम को दो से तीन घंटे की डायरेक्ट सनलाइट भी इस पौधे को मिल जाएगी, तो ये और अच्छी तरीके से ग्रो करेगा। तो दोस्तों ये है रिजल्ट 104 दिन के बाद का। और अब आप देख सकते हैं कि जो हमने अदरक की पौध लगाई थी अभी कितने ढेर सारी यहाँ पर ब्रांचेस आ गई हैं। काफ़ी हेल्दी तरीके से हमारा ये प्लांट ग्रो कर रहा है। इस स्टेज पर आपको अभी अपने इस पौधे में कुछ नहीं करना है। और क्योंकि मैंने पत्तियों की जो खाद डाली थी वो स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइजर है, तो वो धीरे-धीरे मिट्टी के साथ और अच्छे से डिकम्पोस्ट होती जा रही है और अपना न्यूट्रिशन इन पौधों को देती जा रही है। इसी वजह से आप देख सकते हैं कि मेरा अदरक का पौधा कितना हेल्दी तरीके से ग्रो हो रहा है। और यहाँ पर मैंने अपने इस पौधे को एक बड़े से मनोकामनी के पौधे के नीचे रखा है, जिसमें कि इसको पार्शियली शेडेड एरिया मिलता है, डायरेक्ट सनलाइट नहीं मिलती है, दिन की तेज धूप से ये बच जाता है, जिस वजह से आप देख सकते हैं कि इसकी लीफ भी बर्न नहीं हो रही है, इसकी लीफ भी जल नहीं रही है और कितना ब्राइट कलर और कितना सुंदर आपको ये प्लांट दिख रहा है। इस स्टेज पे अभी मैंने यहाँ पे कोई फर्टिलाइजर नहीं दी है। बस इस तरीके से आपको ध्यान रखना है कि अगर गमले में कोई भी घास पत्ती पतवार उग रहा है तो आपको उसको उखाड़ कर फेंकते रहना है। तो चलिए मिलते हैं कुछ दिनों के बाद और देखते हैं और आगे का अपडेट। तो दोस्तों ये है रिजल्ट 134 दिन के बाद का। और अब आप देख सकते हैं कि मेरा ये प्लास्टिक का टब पूरा अदरक के पौधों से भर गया है। अब यहां से हम इसको महीने में एक बार लिक्विड फ़र्टिलाइज़र देंगे। लिक्विड फ़र्टिलाइज़र के रूप में आप कई ढेर सारी फर्टिलाइजर अपने घर में तैयार कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि कैसे तैयार करनी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, तो वो वीडियोस देखकर या फिर वीडियो के लास्ट में एक प्लेलिस्ट का लिंक आएगा, आप उस पर क्लिक करके घर में लिक्विड फ़र्टिलाइज़र कैसे तैयार करनी है वो ढेर सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे डाले हुए हैं, तो उन वीडियोस को देखकर लिक्विड फ़र्टिलाइज़र आप इस स्टेज से अपने प्लांट को अगर देते हैं तो आपको एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का ही इस्तेमाल करें, इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। तो बेहद अच्छा रिजल्ट मिला है, बहुत अच्छी तरीके से ये ग्रो हो रही है हमारी अदरक। तो चलिए अब मिलते हैं कुछ दिनों के बाद और देखते हैं फाइनल अपडेट। तो दोस्तों ये है रिजल्ट 196 डेज का। इस स्टेज पर मैं इसको उखाड़ने जा रहा हूं, लेकिन मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि जब इसके पौधे पूरी तरीके से ड्राई हो जाते हैं आपको उस टाइम पर ही हार्वेस्ट करना है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं कि मैं यहां पर, क्योंकि मेरे गार्डन की सफाई होने जा रही है पहली चीज, और सीजन बदल रहा है, मुझे इसमें टमाटर के पौधे ग्रो करने हैं, तो मैं इसको अभी हार्वेस्ट कर रहा हूं। लेकिन आपको 8 से 10 महीने अदरक के पौधे को देने होते हैं एक अच्छे रिजल्ट के लिए। मेरा पर्पस यहां पर सिर्फ आपको एक सही इंफॉर्मेशन देना था, जो कि मैंने किया है।
और अभी मैं यहाँ पर इसको हार्वेस्ट कर लूँगा क्योंकि विंटर सीजन आने लगा है और मुझको यहाँ पर विंटर सीजन की वेजिटेबल्स ग्रो करनी है, क्योंकि मैं टेरेस पे गार्डनिंग कर रहा हूँ। मेरे पास स्पेस बहुत लिमिटेड है, इसलिए मैं इसको हार्वेस्ट कर रहा हूँ। लेकिन आप छः महीने में इसको हार्वेस्ट ना करिए, जब ये आपके पौधे पूरी तरीके से सूख जाएंगे तब आप हार्वेस्ट करेंगे तो आपको एक बेहद शानदार रिजल्ट मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने ये हार्वेस्टिंग तो कर ली है और ठीक-ठाक मुझको रिजल्ट भी मिल गया है। हर पौधे में नीचे अदरक बैठने लगी थी। ये वो स्टेज है जहां से आपके पौधे में ये अदरक की गांठ बनना स्टार्ट होती है। तो ये आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा रिजल्ट मिला है। तो इस तरीके से आप भी अपने घर में बेहद आसान तरीके से ग्रो कर सकते हैं अदरक के पौधे को। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। आप में से जो भी पहली बार मेरा चैनल देख रहा है तो प्लीज़ रेड कलर वाले सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और मेरे वीडियोस को सबसे पहले अपडेट पाने के लिए बेल वाले बटन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें। कमेंट करके जरूर बताइए कि इस वीडियो में आपको सबसे अच्छी चीज़ क्या लगी। तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो हमारा अपना चैनल are Green Planet. फिर मिलूंगा आपको नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।